हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो आज के वीडियो में विज्ञान के उन प्रश्नों को हल करेंगे जो जुलाई 2013 वाले पेपर में पूछे गए थे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला प्रश्न है, रसोई घर के कचरे को खाद में परिवर्तित करने के कुछ चरण जो सही क्रम में नहीं है नीचे दिए गए हैं। तो लिखा है, कचरे को गड्ढे में डालिए। दूसरा लिखा है, गड्ढे की तली में रेत की परत बिछाकर ढक दीजिए। गड्ढे को घास अथवा टाट के बोरे से पोला रखकर ढकिए। और चौथा लिखा है, अब गड्ढे में केंचुए डालिए। इन चरणों का सही क्रम है, तो इनका सही क्रम बताना है। तो सही क्रम में सबसे पहले आएगा गड्ढे की तली में रेत की परत बिछाकर ढक दीजिए। फिर आएगा कचरे को गड्ढे में डालिए यानी बी, फिर ए। उसके बाद अब गड्ढे में केचुए डालिए और फिर अंत में आएगा सी, गड्ढे को घास अथवा टाट के बोरे से पोला रखकर ढकिए। तो बी ए डी सी यानी तीसरा विकल्प इसमें सही है। इस क्रम में ये आएंगे। अगला प्रश्न है, दो जीव सबसे अच्छे मित्र हैं और साथ साथ रहते हैं। इनमें से एक आवास, जल तथा पोषक तत्व प्रदान करता है, जबकि दूसरा भोजन बनाता एवं प्रदान करता है। जीवों के इस प्रकार के संबंध को कहते हैं। पहला विकल्प है स्वपोषण, दूसरा विकल्प है परजीविता, तीसरा विकल्प है विषम पोषण और चौथा विकल्प है सहजीवन। तो इस प्रश्न में चौथा विकल्प सही है, सहजीवन। अगला प्रश्न है, आहार नाल पाचन नली में निगला गया भोजन नीचे की ओर गति करता है क्योंकि? पहला विकल्प है ग्रास नली की भित्ति की पेशियां संकुचन करती हैं। दूसरा विकल्प है भोजन के साथ लिया गया तरल पदार्थ प्रवाहित होता है। तीसरा विकल्प है गुरुत्वीय बल लगता है और चौथा विकल्प है हष्ट पुष्ट जीव भोजन को नीचे जाने के लिए बल प्रदान करती है। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है, ग्रास नली ग्रसिका की भित्ति की पेशियां संकुचन करती हैं, इसलिए भोजन नीचे की ओर गति करता है। पहला विकल्प इसमें सही है।
अगला प्रश्न है, मेढक तथा केंचुआ दोनों अपनी त्वचा से श्वसन करते हैं, यही कारण है कि इन दोनों जीवों की त्वचा होती है। पहला विकल्प है शुष्क एवं रूक्ष, दूसरा विकल्प है शुष्क एवं श्लेष्मीय, तीसरा विकल्प है आर्द्र एवं रूक्ष और चौथा विकल्प है आर्द्र एवं श्लेष्मीय। तो इस प्रश्न में चौथा विकल्प सही है, आर्द्र एवं श्लेष्मीय, चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, पिकनिक पर जाते समय किसी छात्र ने यात्रा समाप्त होने तक बस के ओडोमीटर का पाठ्यांक प्रत्येक 10 मिनट पश्चात नोट किया। अंत में उसने इन पाठ्यांकों को नीचे दर्शाई सारणी में लिखा। तो ये प्रश्न हल करना है। बस की समस्त यात्रा की मीटर प्रति सेकंड में औसत चाल थी, तो इसको हल करेंगे तो इसका उत्तर आएगा पहला पंद्रह, पहला विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, आपको एक अवतल दर्पण, एक अवतल लेंस, एक उत्तल दर्पण तथा एक उत्तल लेंस दिया गया। किसी बिंब का विवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए आप उपयोग कर सकते हैं या तो पहला विकल्प है अवतल लेंस या उत्तल लेंस, दूसरा विकल्प है अवतल दर्पण अथवा उत्तल दर्पण, तीसरा विकल्प है अवतल दर्पण अथवा अवतल लेंस और चौथा विकल्प है अवतल दर्पण अथवा उत्तल लेंस। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, अवतल दर्पण अथवा उत्तल लेंस, कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स लेंस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से खरीफ फसलों का समुच्चय चुनिए। पहला विकल्प है कपास, धान, मटर, अलसी। दूसरा विकल्प है धान, मक्का, कपास, सोयाबीन। तीसरा विकल्प है चना, सरसों, मूंगफली, गेहूं और चौथा विकल्प है मक्का, धान, अलसी, सोयाबीन। तो खरीफ की फसलों का समुच्चय बताना है तो दूसरा विकल्प सही है, धान, मक्का, कपास, सोयाबीन। खरीफ की फसलें जो हैं वो जून से सितंबर के बीच होती हैं। धान, मक्का, कपास, सोयाबीन, मूंगफली आदि खरीफ की फसलें हैं। इसके अलावा कौन-कौन सी फसलें होती हैं? रबी की फसल होती है, अक्टूबर से मार्च तक होती है। इसमें गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी आदि उगाया जाता है। जायद की फसल में क्या-क्या उगाया जाता है? तो जायद की फसल में तो जायद की फ़सल में तरबूज, ककड़ी, पत्तेदार सब्ज़ियाँ, खीरा, भिंडी, तोरई ये सब उगाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, फसली पौधों पर खरपतवार के प्रभाव के विषय में नीचे दिए गए कथनों का अध्ययन कीजिए। लिखा है, ये फसली पौधों की आरोग्य वृद्धि में सहायता करते हैं। दूसरा कथन लिखा है, ये कटाई में बाधा उत्पन्न करते हैं। तीसरा लिखा है, ये पादप की वृद्धि को प्रभावित करते हैं। और चौथा लिखा है, ये फसली पादपों से जल पोषकों, स्थान तथा प्रकाश के लिए स्पर्धा करते हैं। इनमें सही कथन है, जो सही है वो बताने हैं। तो इसमें बी सही है, सी सही है, डी सही है, यानी तीसरा विकल्प इसमें सही है। पहला गलत है कि ये फसली पौधों की आरोग्य वृद्धि में सहायता करते हैं, ये गलत है। और सही कथन हमें बताने थे तो सही तीन है, बी, सी और डी। अगला प्रश्न है, जब हम जब हम सोडियम हाइड्रोक्साइड के ताज़ा बने जलीय विलयन में एल्युमिनियम की पन्नी डालते हैं तो गैस उत्पन्न होती है। नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा कथन इस गैस के गुणों का सही वर्णन करता है? पहला विकल्प लिखा है, रंगहीन एवं गंधहीन गैस जो जलती माचिस की तीली को बुझा देती है। दूसरा लिखा है, रंगहीन एवं गंधहीन गैस जो जलती मोमबत्ती के जलने में सहायता करती है। तीसरा विकल्प लिखा है, तीक्ष्ण गंध वाली भूरे रंग की गैस। और चौथा कथन लिखा है, रंगहीन एवं गंधहीन गैस जो जलती माचिस की तीली नजदीक लाने पर पॉप ध्वनि उत्पन्न करती है। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है। प्रश्न है, विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज के विषय में नीचे दिए गए कथनों में से कौन सा सत्य है? पहला विकल्प है, अपने आवास के नष्ट होने का इन पर कोई प्रभाव नहीं होता। दूसरा विकल्प है, ये केवल चिड़ियाघरों एवं वानस्पतिक उद्यानों में पाई जाती हैं। तीसरा विकल्प है, ये केवल विशिष्ट आवास में ही पाई जाती हैं। और चौथा विकल्प है, विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज कभी भी संकटापन्न नहीं हो सकती। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, ये विशिष्ट आवास में ही पाई जाती हैं।
अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए युगलों में से कौन सा युगल लक्षणों की आनुवांशिकता से संबंधित है? पहला विकल्प है क्रोमोसोम तथा जीन, दूसरा विकल्प है क्रोमोसोम तथा माइटोकॉन्ड्रिया, तीसरा विकल्प है कोशिका झिल्ली तथा कोशिका भित्ति और चौथा विकल्प है कोशिका झिल्ली तथा क्लोरोप्लास्ट। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है क्रोमोसोम तथा जीन। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए पदों के विभिन्न संयोजनों में से जंतु कोशिका के संदर्भ पदों का कौन सा संयोजन सही है? तो इस प्रश्न में सही होगा कोशिका झिल्ली, chromosome, ribosome, mitochondria. Cell membrane, chromosome, ribosome, mitochondria. तीसरा विकल्प इसमें सही। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए जनन से संबंधित पदों के समुच्चयों पर विचार कीजिए। इनमें सही संयोजन के समुच्चय हैं। तो इसमें बी सही है, सी सही है और डी सही है, यानी बी, सी, डी तीनों सही हैं। दूसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, टैडपोल के कायांतरण के लिए जल में निम्नलिखित में से किस तत्व की उपलब्धता आवश्यक है? पहला विकल्प है क्लोरीन, दूसरा विकल्प है ब्रोमीन, तीसरा विकल्प है सल्फर और चौथा विकल्प है आयोडीन। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है आयोडीन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का उद्देश्य नहीं है? पहला विकल्प है प्रश्न पूछने और जांच पड़ताल कौशल का विकास करना। दूसरा विकल्प है तकनीकी कौशल अर्जित करना। तीसरा विकल्प है प्रक्रमण कौशल अर्जित करना और चौथा विकल्प है वैज्ञानिक साक्षरता अर्जित करना। तो इस प्रश्न में उद्देश्य नहीं है पूछा गया है, तो दूसरा विकल्प सही होगा तकनीकी कौशल अर्जित करना। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 ने इस बात का प्रबल समर्थन किया है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण को पहला विकल्प है शिक्षार्थियों को प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए तैयार करना चाहिए। दूसरा है संवेगात्मक रूप से संतुलित बनने में शिक्षार्थियों की सहायता करना। तीसरा विकल्प है संगणना कौशल अर्जित करने में शिक्षार्थियों की सहायता करना और चौथा विकल्प है विषय सीखने सिखाने के लिए रचनावादी उपागम का अनुसरण करना।
तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है कि विषय सीखने सिखाने के लिए रचनावादी उपागम का अनुसरण करना। अगला प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान पाठ्यचर्या की संज्ञानात्मक वैधता की यह मांग है कि पहला विकल्प है, उसे शिक्षार्थियों की आयु की दृष्टि से उपयुक्त और उनके बोधन स्तर की पहुँच के भीतर होना चाहिए। दूसरा है, उसे वैज्ञानिक रूप से सही विषय वस्तु संप्रेषित करनी चाहिए। तीसरा है, उसे शिक्षार्थियों की स्वाभाविक जिज्ञासाओं और सृजनात्मकता को पोषित करना चाहिए। और चौथा विकल्प है, उसे शिक्षार्थियों को इस योग्य बनाना चाहिए कि वे सराहना कर सकें कि समय के साथ विज्ञान की संकल्पनाएँ किस तरह विकसित होती हैं। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, उसे शिक्षार्थियों की आयु की दृष्टि से उपयुक्त और उनके बोधन स्तर की पहुँच के भीतर होना चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक प्रवृत्ति वाले व्यक्ति के व्यक्तित्व विशेषता को प्रदर्शित नहीं करता? पहला विकल्प है प्रमाण मांगना, दूसरा है पक्षपाती राय, तीसरा है तर्क संगत चिंतन और चौथा है व्यापक सोच। तो प्रदर्शित नहीं करता है पूछा गया है, दूसरा विकल्प सही होगा पक्षपाती राय। अगला प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर की कक्षाओं की एनसीईआरटी की पुस्तकों में दैनिक जीवन से संबंधित व्यापक संख्या के प्रश्न शामिल किए गए जिन्हें हल नहीं किया गया। ऐसा इसलिए किया गया ताकि पहला विकल्प है आकलन के लिए शिक्षकों के पास एक अच्छा प्रश्न भंडार है। दूसरा है शिक्षार्थी इन प्रश्नों को वैज्ञानिक के पास भेजकर उनके उत्तर प्राप्त कर सकें। तीसरा है शिक्षक गृह कार्य के लिए इन प्रश्नों का प्रयोग कर सकें। और चौथा है शिक्षार्थी विभिन्न स्रोतों की खोज करते हुए इन प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर सके। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, शिक्षार्थी विभिन्न स्रोतों की खोज करते हुए इन प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर सकें। अगला प्रश्न है, कक्षा आठ को क्लिनिकल थर्मामीटर पढ़ने का सही तरीका बताते समय नेहा बरती जाने वाली निम्नलिखित आवश्यक सावधानियों का उल्लेख करती है। पहला है, थर्मामीटर को प्रयोग से पहले और बाद में गर्म पानी से धोना चाहिए। दूसरा है, थर्मामीटर को पढ़ते समय उसे बल्ब की तरफ से नहीं पकड़ना चाहिए। तीसरा है, थर्मामीटर का प्रयोग करने से पहले यह सुनिश्चित कर लें कि उसका मरकरी स्तर 35 डिग्री सेल्सियस से कम है। और चौथा है, थर्मोमीटर के मरकरी स्तर को दृष्टि रेखा के स्तर में लाकर पठन करें।
उपर्युक्त में से कौन सी सावधानी शिक्षक ने गलत बताई है? तो जो गलत सावधानी है उसको बताना। तो इसमें पहला जो बताया है, पहली सावधानी, थर्मामीटर को प्रयोग से पहले बा और बाद में गर्म पानी से धोना चाहिए, ये गलत है और इसमें गलत पूछा गया है, इसलिए इसमें पहला विकल्प होगा। इसका उत्तर होगा पहला विकल्प, क्योंकि गलत ही पूछा गया है। तो थर्मामीटर को प्रयोग से पहले और बाद में धोना तो चाहिए, लेकिन गर्म पानी से नहीं धोना चाहिए, साधारण पानी से धोना चाहिए, इसलिए इसमें पहला वाला गलत। अगला प्रश्न है, कक्षा आठ के लिए एनसीईआरटी पाठ्य पुस्तकों के अभ्यासों में गतिविधि एवं परियोजना भाग रखने का मुख्य उद्देश्य है। पहला विकल्प है आधारभूत संकल्पनाओं की गहन समझ को बढ़ाना। दूसरा है छुट्टियों में शिक्षार्थियों को व्यस्त रखना। तीसरा है प्रायोगिक कौशलों में शिक्षार्थियों का आकलन करना। और चौथा है अधिगम विस्तार के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, अधिगम विस्तार के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना। अगला प्रश्न है, विज्ञान प्रदर्शनी के आयोजन का मुख्य उद्देश्य है। पहला विकल्प है शिक्षार्थियों को प्रायोगिक कौशल के आधार पर ग्रेड। दूसरा है शिक्षार्थियों के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना। तीसरा है अपने सृजनात्मक कौशल का प्रदर्शन करने के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना। और चौथा है अपने शैक्षणिक निष्पादन को बढ़ाने के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना। तो इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है, अपने सृजनात्मक कौशल का प्रदर्शन करने के लिए शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना। अगला प्रश्न है, विज्ञान शिक्षक के पद के लिए साक्षात्कार देने वाले विज्ञान शिक्षक के पद के लिए साक्षात्कार देने वाले चार अभ्यर्थियों को द्रवों और गैसों द्वारा लगाया दाब प्रकरण पर कक्षा आठ के शिक्षार्थियों को एक निदर्शन पाठ देने के लिए कहा गया। भिन्न भिन्न अभ्यर्थियों द्वारा भिन्न भिन्न उपागमों का अनुपालन किया गया। पहला है श्याम पट पर आरेख की सहायता से संबंधित संकल्पनाओं की विस्तृत व्याख्या करना। दूसरा है विभिन्न संकल्पनाओं को स्पष्ट करने के लिए चार्ट का प्रयोग करना। तीसरा है हस्तपरक शिक्षार्थी गतिविधियों के बाद चर्चा का आयोजन करना। और चौथा है व्याख्यान के दौरान कक्षा कक्षीय प्रश्नों पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित करना। उपर्युक्त उपागमों में से प्रकरण को पढ़ाने के लिए सर्वाधिक प्रभावी कौन सा है?
तो इसमें सर्वाधिक प्रभावी है वह है हस्तपरक शिक्षार्थी गतिविधियों के बाद चर्चा का आयोजन करना, तीसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, विज्ञान शिक्षण में कक्षा कक्षी प्रश्नों की तकनीक का के लिए प्रभावी रूप से प्रयोग किया जा सकता है। पहला है सीखने पहला है सीखने का स्तर सुनिश्चित करने, दूसरा है समस्या समाधान कौशलों का विकास करने, तीसरा है कक्षा में अनुशासन बनाए रखने और चौथा है नवाचार एवं सृजनात्मकता को बढ़ावा देने। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, सीखने का स्तर सुनिश्चित करने। अगला प्रश्न है, खाद्य पदार्थ में प्रोटीन की उपस्थिति का परीक्षण करने के कुछ चरण नीचे दिए गए हैं, ये चरण सही क्रम में नहीं है। पहला लिखा है, खाद्य पदार्थ का कुछ भाग परख नली में लेकर इसमें दस बूंद जल डालिए और परख नली को हिलाइए। दूसरा लिखा है, परीक्षण किए जाने वाले खाद्य पदार्थ का पाउडर अथवा पेस्ट बनाइए। तीसरा है, परख नली में दस बूंद कास्टिक सोडा विलयन की डालिए और भली भांति हिलाइए। और चौथा लिखा है, इसमें दो बूंद कॉपर सल्फेट विलयन की मिलाइए। इन चरणों का सही क्रम है। तो सही क्रम बताना है तो सबसे पहले आएगा बी, उसके बाद आएगा ए, उसके बाद डी, फिर आएगा सी, यानी बी ए डी सी दूसरा विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कौन से पद किसी पुष्प के मादा भाग को संगठित करते हैं? पहला विकल्प है वर्तिकाग्र अंडाशय एवं पुंकेसर, दूसरा विकल्प है वर्तिकाग्र अंडाशय एवं वर्तिका, तीसरा विकल्प है पुंकेसर अंडाशय एवं वर्तिका और चौथा विकल्प है पुंकेसर पंखुड़ियाँ एवं बाह्य दल। तो इसमें दूसरा विकल्प सही है, वर्तिकाग्र अंडाशय। अगला प्रश्न है, किसी अस्थि को गति प्रदान करने के लिए कितनी पेशियाँ मिलकर संयुक्त रूप से कार्य करती हैं? पहला विकल्प है दो, दूसरा है चार, तीसरा है छह और चौथा है संख्या निश्चित नहीं। तो किसी अस्थि को गति प्रदान करने के लिए दो किसी अस्थि को गति प्रदान करने के लिए कितनी पेशियाँ मिलकर संयुक्त रूप से कार्य करती हैं? पहला विकल्प है दो, दूसरा है चार, तीसरा है छह और चौथा है संख्या निश्चित नहीं। तो किसी अस्थि को गति प्रदान करने के लिए दो पेशियाँ मिलकर संयुक्त रूप से कार्य करती हैं, पहला विकल्प इसमें सही है। आखिरी प्रश्न है, उस समुच्चय का चयन कीजिए जो किसी आवास के केवल जैविक अवयवों का निरूपण करता है।
पहला है बालू, कछुआ, केकड़ा, चट्टाने। दूसरा है कीट, मेढक, मछली, जलीय पादप। तीसरा है बाघ, हिरन, घास, मृदा और चौथा है कीट, जल, जलीय पादप, मछली। तो इसमें दूसरा विकल्प सही है, कीट, मेढक, मछली, जलीय पादप। तो आज की वीडियो में जुलाई 2013 की विज्ञान के प्रश्नों को हल किया है, जो जुलाई 2013 के प्रश्न पत्र में पूछे गए थे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।